हे गाइस, एक और इन्फॉर्मेशन के साथ हम आपके सामने पेश हुए हैं और आज जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं पीएचडी के लिए। जो बच्चे मास्टर्स कर चुके हैं या जिन बच्चों का नेट क्लियर है और फर्दर आगे स्टडी करना चाहते हैं पीएचडी के लिए इन psychology फील्ड, उनके लिए आज हम एक अपॉर्चुनिटी बताने वाले हैं जो कि one of the best institute है। अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पर 1 जनवरी से आपका सेशन स्टार्ट हो जाएगा और 31 मार्च तक जो भी आपको सर्टिफिकेट देने होंगे वो आपको वहाँ पर सबमिट करने होंगे। कहाँ से ये वैकेंसी आ रही है? जी हाँ, ये वैकेंसी आ रही है आपकी Indian Institute of the Science from the Bangalore. अगर मैं टॉप रैंक इंडस्ट्री या फिर यूनिवर्सिटी की अगर हम यहाँ पर बात करें, नंबर 1 यूनिवर्सिटी आपकी IISc ही है right now from the current fiscal year, right. अब यहाँ पर इन्होंने मिड ईयर पीएचडी एडमिशन मांगे हुए हैं 2024 टू 25 के। सेशन स्टार्ट होगा जनवरी 2025 से, इन्होंने यहाँ पर लिख भी रखा है। बेसिकली यहाँ पर अगर हम देखें तो जो बच्चे पीएचडी करना चाहते हैं उनके लिए it is one of the golden chance. अगर हम बात करें साइंस फैकल्टी, इंजीनियरिंग फैकल्टी, सारी चीज़ों के अंदर यहाँ पर पीएचडी निकाल एडमिशन निकले हुए हैं। इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज़ के अंदर भी निकल रखे हैं आपकी। क्वालिफाइंग डिग्री की अगर हम बात करें, देखिए बैचलर डिग्री है जिनके पास इंजीनियरिंग, उनके पास वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए। जब हम बात करते हैं psychology के बारे में, इकोनॉमिक्स के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में, या फिर जो हम कहते हैं जिन बच्चों के पास मास्टर्स हैं, जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखी है, मास्टर्स कर रखी है, उनके पास आपके पास क्या क्या होना चाहिए, एक वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए। या तो आपके पास वैलिड गेट स्कोर हो या फिर नेट और जेआरएफ हो। बहुत बच्चे कहते हैं कि सर हम गेट एग्ज़ाम क्यों दें? देखिए इसलिए मैं कहता हूं कि गेट एग्ज़ाम इसलिए कंपलसरी होता है। गेट एग्ज़ाम आपको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाता है कि जो आपके बहुत ज़्यादा रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट है, ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, जैसे कि सारे आईआईटीज़ हो गए, आपके आईआईएससी हो गए, एनआईआईटी हो गए, वहाँ पर जाके आप पीएचडी भी कर सकते हैं if you have GATE score with. अगर हम देखें यहाँ पर मास्टर डिग्री इन साइंस में होनी चाहिए आपकी, या तो फिर master degree in economics, geography, psychology, psychology वाले बच्चों के लिए यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा रहेंगी, management, commerce, O R that is operation research, computer science और एप्लीकेशन। तो हम इस चैनल पे जो क्योंकि psychology की बात करते हैं तो psychology वाले बच्चों के लिए यहाँ पर एक पीएचडी का बहुत बड़ा गोल्डन चांस है। अगर हम इसके बारे में बात करें और देखते हैं कि यहाँ पर जो भी अगर आपका गेट का स्कोर है या नेट का स्कोर है वो आपके पास 1 जनवरी 2025 तक आपके पास होना चाहिए या फिर वैलिड होना चाहिए। अभी देखिए जिन बच्चों ने नेट का एग्ज़ाम दिया है, नेट के जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, मैं उनसे कहूँगा कि वेट करिए, क्योंकि I think आ, इस मंथ के एंड तक या फिर first week of the October तक आपका नेट का रिजल्ट आ जाएगा, तो वो बच्चे भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मांगा गया तो या तो अगर गेट है, गेट नहीं है तो आपके पास नेट हो या फिर जेआरएफ ऑब्वियसली, ओके।
Applicant must be qualified for the JRF fellowship if eligible to apply through the NET या फिर जेआरएफ मोड। वो बच्चे इवन जो गेट से अगर आप होते हैं, देखिए जो नेट जेआरएफ वाले बच्चे होते हैं जिनका जेआरएफ है तो उनको फेलोशिप तो गवर्नमेंट देती देती है। बाकी जो आपके गेट वाले बच्चे हो गए या नेट वाले बच्चे हो गए, वो ऑटोनोमस जो इंस्टीट्यूट होता है वहाँ पर ये आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं। स्कॉलरशिप राइट नाउ जो चल रही है वो आपकी चल रही है thirty seven thousand five hundred rupees के अप्रॉक्स। तो अगर if you get selected in the PhD admission from this reputed institute, you will get monthly of the thirty seven thousand five hundred rupees. आपको मंथली सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पर मिलेंगे। ओके, तो स्कॉलरशिप का भी आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, काफ़ी अच्छी स्कॉलरशिप है मेरे हिसाब से। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले आपका कई बार टेस्ट लिया जाता है, अगर टेस्ट नहीं होता है तो आपका डायरेक्ट इंटरव्यू बेस पर यहाँ पर सिलेक्शन होता है। तो इस चीज़ का भी आपको याद रखना है। बाकी एलिजिबिलिटी में आपके पास क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी में आपके पास या तो आपके पास गेट होना चाहिए या फिर आपके पास यूजीसी नेट होना चाहिए। यहाँ पर देखिए इन्होंने लिख रखा है the candidate must be officially sponsor by the employing organisation. अगर आप स्पॉन्सर कैटेगरी के थ्रू आ रहे हैं तो आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने आपको स्पॉन्सर कर रखा हो 30 अक्टूबर से पहले पहले, इस चीज़ का भी आपको याद रखना है। सिलेक्शन प्रोसीजर में इन्होंने साफ-साफ लिख रखा है कि आपके इंटरव्यू के बेसिस पर आपका क्या होगी, based on the performance in the interview आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो यहाँ पर 1 अक्टूबर से ये एडमिशन स्टार्ट होंगे और इसलिए मैंने कहा है जिन बच्चों का नेट का रिजल्ट अभी आने वाला है उनको यहाँ पर वेट करना चाहिए। 24 अक्टूबर तक इसकी लास्ट डेट रहेगी, 30 अक्टूबर तक आपको यहाँ पर रिलेवेंट डॉक्यूमेंट भेजने पड़ेंगे फॉर ईआरपी के लिए। डेट ऑफ इंटरव्यू आपकी नवंबर में हो जाएगी और आपका 1 जनवरी 2025 से ये सेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो it is one of the golden opportunity, number 1 institute in the India. अगर हम फीस की बात करें तो जनरल के लिए 800 रुपये है, एस सी एस टी के लिए 400 रुपये है और ई आर पी कैंडिडेट के लिए 2000 रुपये है। अगर यहाँ पर मैं आपको और थोड़ा इसको बैकबोन में ले जाऊँ तो देखिए यहाँ पर ये लगता है ईजी है, बट यहाँ पर सीट्स जब हम बात करते हैं पीएचडी में तो they will take creamy layer student. Creamy layer that means आपके पास उस सब्जेक्ट के अंदर क्वाइट डीप नॉलेज होनी चाहिए, क्या आपने प्रोजेक्ट कर रखा है उसके ऊपर, क्या आपकी थीसिस है, ये सारी चीज़ें अगर आप पीएचडी इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आपके पास वो सारी चीज़ें पहले से ही एडवांस में तैयार होनी चाहिए। अदरवाइज़ वहाँ जाके वो आपसे क्वेश्चन पूछते हैं and then you will be like कि सर ये तो हमने नहीं सोचा, आगे क्या करना है, दिस एंड दैट. तो before going to the any interview for the PhD one should think about what should be their thesis, how should they implement. अगर आपने प्रोजेक्ट कर रखा है तो क्या प्रोजेक्ट था, उस प्रोजेक्ट को जरूर पढ़ के जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा टफ रहता है, इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना है। So we will meet in the next video. Till then keep smiling, keep getting lots of memory. This is Caffeine Shot. Have a great day. Thank you all of you.